आप देखें तो पिछली वीडियो के अंदर भी आपने देखा होगा जो कि जोन हमने यहाँ पर लगाया था, बिल्कुल उसी के ऊपर वर्क हो रहा है मार्केट का, तो उसको भी क्रॉस करते हुए मार्केट मज़ीद ऊपर गई है, ठीक है। तो यहाँ पर देखें, अगर इसको मैं थोड़ा सा वन आवर का करूँ तो वहाँ पर आपको पता चल जाएगा। देखिए मैंने टाइम फ्रेम जो कि चेंज किया है अभी, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि उस टाइम फ्रेम के ऊपर वर्क कर रही है। ये जो देखें फोर हंड्रेड का है। मज़ीद इसको करके देख लेते हैं कि मार्केट बिल्कुल एक्यूरेट उसके ऊपर काम कर रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं BNB की। अगर मज़ीद यहाँ पर इसको अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि मैंने कल वाली वीडियो के अंदर ये बताया था कि अगर मार्केट यहाँ से अपना ट्रेंड रिवर्सल करती है और ये जो लाइन नज़र आ रही है इंडिकेटर, इससे ऊपर चली जाती है मार्केट, तो फिर ये जाएगी thirty eight thousand seven hundred eight के ऊपर, ठीक है। अगर इसको ब्रेक कर देती है इस रेजिस्टेंस को ईजीली, तो फिर ये जाएगी मार्केट thirty nine thousand two hundred fifty, ठीक है। इसको भी इसने ब्रेक किया और एक अच्छा पंप दिखाते हुए इस मार्केट ने, BTC की मार्केट ने फोर्टी थाउजेंड और फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन, मतलब इस ये तमाम रेजिस्टेंस जो कि कल की वीडियो के अंदर हमने बनाए थे, तो उसके अंदर इसने अपना मतलब कि सभी जो रेजिस्टेंस है उनको ब्रेक कर लिया है, ठीक है। तो अगली जो क्या सूरत हाल है मार्केट की उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो लेकिन उससे पहले अगर बात करें तो यहाँ पर मैंने कहा था कि अगर आप एक हेल्थी एंट्री लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन स्पॉट ट्रेडिंग करें, ना कि आप, क्योंकि कश्मकश की शिकार थी मार्केट और वैसे भी मार्केट का ऊपर जो कि रूमर बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, तो फिर साफ ज़ाहिर मार्केट ने आगे पीछे होना था, तो इस वजह से जो कि बेस्ट मेथड था वो स्पॉट ट्रेडिंग थी, ठीक है। तो <clears throat> जिन लोगों ने स्पॉट ट्रेडिंग की है तो उनको अच्छा खासा फ़ायदा हुआ है, ठीक है। तो अभी क्योंकि कुछ लोग होते हैं वो सिर्फ ये कहते हैं कि I am not financial adviser, ये चीज़ कह देते हैं, लेकिन ये नहीं कहते कि भाई अगर आपको फ़ायदा होगा तो भी आपका है और प्रॉफिट लॉस होगा तो भी आपका है, ठीक है। ये नहीं होता कि हम दूसरे बंदे को अच्छे तरीके से गाइड किया जाए तो ताकि जैसा हम प्रॉफिट ले रहे हैं उनको भी वैसे ही लेना चाहिए, ठीक है। अगर आप सब बातें बताकर उनको डरा दें तो ये चीज़ अच्छी नहीं है, ठीक है। लेकिन इसके लिए बेहतरी यही है कि सिंपल सी बात होती है, कोई भी काम है भाई, कि कोई भी बिज़नेस है उसमें नफ़ा और नुकसान दोनों चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से हर आदमी ने अपनी इन्वेस्टमेंट करनी होती है। खैर अब जो मार्केट है फ्रेंड्स, अभी इनके ट्रेंड जो चेंज हो रहे हैं वो अभी देख लेते हैं, स्टॉप लॉस वगैरह और इनकी सपोर्ट्स वगैरह, जो कि बैक जो सपोर्ट है वो उनको हम फिर से बना देते हैं ताकि जो अगला ट्रेंड है वो हमको पता चल सके आसानी के साथ। तो फ्रेंड्स सिंपली ये जो एरिया है, <clears throat> सॉरी मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट कर लूँ फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स अगर इसको रिवर्स होता है बैक फिर से मतलब कि बेरिश होती है मार्केट थोड़ी सी, तो अगर ये आ जाती है forty one thousand three hundred ninety four के ऊपर, नाइन्टी मतलब कि नाइन्टी टू इसके ऊपर आ जाती है, इसको अगर ब्रेक करती है इस सपोर्ट को, तो फिर जो नेक्स्ट सपोर्ट बनेगी इसकी वो ये वाली है फोर्टी, एक minute friends, next board friends इसकी बनेगी फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड, ठीक है, फोर हंड्रेड या फिर फाइव हंड्रेड के करीब या ये इसकी जो कि सपोर्ट बन जाएगी। अगर फ्रेंड्स यहीं से मार्केट ऊपर जाती है, मज़ीद कितना जा सकती है, तो उसके लिए फ्रेंड्स ये है कि ये फोर्टी फोर थाउजेंड और twenty two forty two thousand five hundred उसके ऊपर मैं अभी वो ड्राइंग वगैरह कर देता हूँ, ठीक है, कि कौन सी सपोर्ट और कौन सी रेजिस्टेंस वगैरह है। तो लेकिन आपने याद रखना है कि जब भी मार्केट के अंदर एंट्री लेनी है आपने हेल्थी एंट्री लेनी है, ऐसा नहीं कि आपने पैनिक एंट्री ले लेनी है, ठीक है। तो अभी के लिए मैं यहाँ पर अभी आपको यही मैं करके दिखा देता हूँ कि ये अभी सपोर्ट है, ठीक है, ये भी सपोर्ट बन चुकी है और ये भी सपोर्ट बन चुकी है, और इसकी सपोर्ट जो रहेगी फ्रेंड्स, जो सपोर्ट जो कि एक है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगी वो यही है कि thirty nine thousand five hundred है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा आर्डर लगे हुए हैं बाय आर्डर, तो इस बात का भी आपने ख्याल रखना है। आगे ये देखेंगे इसको भी चेंज करना चाहिए, तो यहाँ पर देखें कि इसको हम ये देख लें फ्रेंड्स, ठीक है। ये अभी अगर इस जोन में फिर से आ जाती है मार्केट, ये जो आ, ये जोन अगर इसमें फिर से आ जाती है मार्केट, तो ये फिर मार्केट फिर उसी कश्मकश में आ जाएगी कि ये थर्टी थ्री थाउजेंड के करीब जाएगी, मतलब कि थर्टी थाउजेंड के करीब जाएगी, या फिर अपना ट्रेंड रिवर्सल करेगी या नहीं, ठीक है, उसके ऊपर आ जाएगी मार्केट। लेकिन फ़िलहाल आपने वेट करना है मार्केट जो कि फोर्टी फोर थाउजेंड या फिर थर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के करीब आएगी मार्केट, ठीक है, और थर्टी नाइन थाउजेंड के करीब आ सकती है। अगर यहीं से ये रिवर्स होती है मज़ीद ऊपर की जानिब फ्रेंड्स, यहाँ पर देखें ऐसे जाती है मार्केट, तो फिर ये मार्केट जाएगी, <clears throat> साथ साथ करूँ ताकि आप लोगों को पता चले। तो फ्रेंड्स ये मार्केट के जो चांसेस हैं मार्केट के जाने के, तो फ्रेंड्स अगर यहीं से मार्केट रिवर्स होती है फिर से, तो इसकी जो है स्पोर्ट्स वगैरह वो बता दी हैं। अगर इनको फिर से मतलब कि रिटेस्ट करती है इसको forty two thousand two hundred fifty को, अगर यहीं से इसको मतलब कि ब्रेक करती है तो ये फिर market forty two two thousand eight hundred fifty के करीब चली जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद इसका यही होगा कि ये फिर से अपने हायर हाई और हायर लो बनाती हुई नीचे आएगी थोड़ी सी, और फिर ये मार्केट का है नेक्स्ट मूवमेंट वो आने आने वाले दिनों में अगर अच्छी न्यूज़ मिल जाती है मार्च के अंदर तो फिर ये fifty thousand fifty plus fifty five thousand के करीब जाएगी मार्केट, ठीक है। तो ये फिर अगर रूमर वगैरह ना आए तो और ऊपर से अच्छी अच्छी न्यूज़ वगैरह आ जाए तो फिर मार्केट अच्छे तरीके से काम करेगी, ठीक है। तो अभी यही है कि अगर ये इस जोन से नीचे आती है मार्केट, इसको ब्रेक करती है इस पॉइंट को forty one thousand one hundred fifty five, तो इसके बाद ये आ जाएगी फोर्टी थाउजेंड के करीब, ठीक है। तो अगर इससे भी नीचे आएगी तो मार्केट ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी नाइन थाउजेंड और फाइव हंड्रेड के करीब आ जाएगी, ठीक है। फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के जो कि सपोर्ट बनती है अच्छी, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आर्डर लगे हुए हैं, फिर से बाय होगी मार्केट, ठीक है। अगर कोई बैड न्यूज़ आ जाती है फिर उससे बैक होकर forty eight thousand forty sorry thirteen thirty nine thousand five hundred के करीब इसकी अच्छी सपोर्ट है। और अगर इसको ब्रेक करती है तो फिर ये thirty nine thirty eight thousand five hundred के करीब मार्केट आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे आर्डर लगे हुए हैं अभी भी thirty nine thousand eight hundred sorry five hundred thirty nine thousand five hundred के ऊपर बहुत सारे आर्डर लगे हुए हैं इसके भी। तो जैसे ये मार्केट, अलबत्ता Alt coin थोड़ा सा अलहदा भी काम कर रही है आज, कुछ इस तरह की सिचुएशन चल रही है। तो उसमें यह है कि आपको सोलाना और इथेरियम वगैरह की बताऊं तो उसमें यह है कि थर्टी थाउजेंड का मेरा टारगेट था, उसको उसने कंप्लीट किया है। थर्टी जो कि तीन सॉरी थर्टी थाउजेंड डॉलर को उसने ब्रेक तो नहीं किया लेकिन उसको टच कर लिया है। तो फ्रेंड्स मैंने इथेरियम का चार्ट ओपन किया है, तो कल की वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखी वो भी आपने देख लेनी है, लास्ट में मिल जाएगी आपको या फिर आई बटन के ऊपर भी मिल जाएगी। उसमें कंप्लीट डिटेल दी थी, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा लोडिंग होने की वजह से पेज को रिफ़्रेश करना पड़ा है, ठीक है, चार्ट को। तो लेकिन अभी इसकी सूरत हाल ये है कि मैंने थर्टी थाउजेंड का जो कि थ्री सॉरी थ्री थाउजेंड तीन हज़ार डॉलर का मैंने टारगेट रखा था, वो इसने कंप्लीट कर लिया है। तो अभी जो इसकी भी नेक्स्ट मूवमेंट है फ्रेंड्स बिल्कुल उसी तरीके से है, लेकिन अगर देखा जाए तो यहाँ पर बिटकॉइन को ये अभी इथेरियम यही समझ सकते हैं कि लीड कर रहा है, ठीक है। जैसे इथेरियम की इंक्रीजिंग हो रही है प्राइस में, वैसे ही बिल्कुल इंक्रीज़ हो रहा है बीटीसी, ना कि बीटीसी के रिकवर होने पे इथेरियम रिकवर हो रहा है, ठीक है। तो अभी अगर आप देखेंगे तो इसका जो नेक्स्ट लेवल बनेगा फ्रेंड्स वो ये है कि अगर इस रेजिस्टेंस को जहाँ पर ये वर्क कर रही है, कल का चार्ट मैंने अच्छे तरीके से किया था, अब अगर आप वो भी देखना चाहते हैं उसमें भी आपको एक दो तीन दिन के लिए जितनी भी मार्केट आगे पीछे काम करेगी उसके अंदर भी मज़ीद आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो अभी अगर इसकी बात करें तो ये यहाँ पर अगर मार्केट है इससे नीचे आती है थोड़ा सा तो फिर ये ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के करीब चली जाएगी मार्केट। और अगर उसको भी उससे भी ज़्यादा नीचे आती है तो फिर ये twenty seven hundred eighty four के अराउंड अबाउट मार्केट चली जाएगी। और इसका अभी सपोर्ट लेवल जो बन रहा है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का बन रहा है, आ, मतलब कि ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का बन रहा है इथेरियम का, ठीक है। तो अगर इसी पर ही मार्केट मज़ीद ऊपर जाती है तो ये मार्केट जाएगी, फिर मार्केट फिर जा सकती है जी। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दें, अगर मज़ीद अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन वगैरह लेना चाहती हैं तो यहाँ पर आप। तो फ्रेंड्स फिर मार्केट जो इसका जोन बनेगा वो ये है कि मार्केट का जो बेस्ट जोन रहेगा वो thirty two hundred five fifty seven, ठीक है। इसका जो बेस्ट जोन रहेगा इसके ऊपर इसको मार्क करेगी, इसको टच करेगी मार्केट, ठीक है। अगर मज़ीद अगर इतना ज़्यादा बूम नहीं भी मिलता तो फिर ये थर्टी वन हंड्रेड और फिफ्टी को ज़रूर से इसको टच करेगी और इसी रेजिस्टेंस से जो कि रिजेक्शन मिलती है तो फिर ये फिर से थर्टी हंड्रेड के करीब चली जाए, थ्री थाउजेंड के करीब चली जाएगी मार्केट, वापस आएगी। और अगर उसको भी अगर ये ब्रेकआउट करती है सपोर्ट को भी, ये जो सपोर्ट बनेगी यहाँ पर, अगर इसको भी इस रेजिस्टेंस को भी ब्रेक करेगी तो फिर जो कि सपोर्ट बढ़ रहा है, सपोर्ट का काम कर रहा है, तो इसको इस सपोर्ट को अगर ब्रेकआउट करेगी तो फिर ये ट्वेंटी सेवन हंड्रेड और एटी के करीब या फिर जो कि ट्वेंटी एट हंड्रेड के करीब मार्केट वर्क करेगी। तो खैर अभी के लिए फ्रेंड्स यही है कि मार्केट को जो कि मज़ीद इन्वेस्टर मिलें या फिर अच्छी इन्फॉर्मे अच्छी न्यूज़ मिलती है तो ये मार्केट अच्छी खासी बूम कर सकती है, ठीक है। तो अभी BNB के चार्ट को ओपन कर लेते हैं, उसका काम भी देख लेते हैं कि वो कैसे का वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आप देखें तो पिछली वीडियो के अंदर भी आपने देखा होगा जो कि जोन हमने यहाँ पर लगाया था, बिल्कुल उसी के ऊपर वर्क हो रहा है मार्केट का, तो उसको भी क्रॉस करते हुए मार्केट मज़ीद ऊपर गई है, ठीक है। तो यहाँ पर देखें, अगर इसको मैं थोड़ा सा वन आवर का करूँ तो वहाँ पर आपको पता चल जाएगा। देखिए मैंने टाइम फ्रेम जो कि चेंज किया है अभी, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि उस टाइम फ्रेम के ऊपर वर्क कर रही है। ये जो देखें फोर हंड्रेड का है, मज़ीद इसको करके देख लेते हैं कि मार्केट बिल्कुल एक्यूरेट उसके ऊपर काम कर रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं BNB की, अगर मज़ीद यहाँ पर इसको आ, मतलब कि इस रेजिस्टेंस को आ, करती है ब्रेक तो ये मार्केट जाएगी फोर्टी फोर हंड्रेड और ट्वेंटी के करीब जाएगी। तो अलबत्ता मार्केट का एनालाइज बाकी है, ये कल की वीडियोस के अंदर जो बताया है उसको मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे ये मार्केट वर्क कर रही है। तो अभी आप देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो एनालाइज अच्छे तरीके से किया जाता है तो फिर वीडियो को भी अच्छे तरीके से देखा करें ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ सके, ठीक है। अभी ये मार्केट की जो नेक्स्ट मूवमेंट होने वाली है, अगर इसका रेजिस्टेंस मज़ीद नेक्स्ट बनाएं तो यहाँ पर देखें कि जो नेक्स्ट इसका रेजिस्टेंस बन सकता है वो बनेगा तो फ्रेंड्स फॉर तो फ्रेंड्स इसका मज़ीद जो है नेक्स्ट लेवल बनेंगे वो मैं यहीं पर अगर इसको कर लूँ एक दफ़ा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखें कि मार्क कर लिया इसको, तो अभी फोर आवर का टाइम फ्रेम कर लेते हैं। तो इसको भी इसने ब्रेक कर लिया है। अगर मज़ीद इसमें बूम देखने को मिल सकता है वो 420 के तक का यहाँ पर बूम देखने को मिलता है। अगर उसको उस रेजिस्टेंस को भी ब्रेक आउट करती है तो फिर 432, ठीक है, अगर उसको भी ब्रेक करेगी तो ये फिर साढ़े चार सौ डॉलर के करीब चली जाएगी, ठीक है, 450 के करीब चली जाएगी मार्केट, और वहाँ से फिर मज़ीद आगे पता चलेगा कि किस तरीके से मूवमेंट होती है। अगर इस रेजिस्टेंस को मज़ीद आगे बूम नहीं करती तो मार्केट फिर से रिवर्स होगी, आ, मतलब कि बेरिश होगी थोड़ी सी, आ, जो कि एक हेल्थी करेक्शन कहलाएगी, ना कि कोई मार्केट का क्रैश कहलाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखें कि अगर थर्टी नाइन थाउजेंड के करीब या फोर हंड्रेड के करीब फिर से मार्केट आ सकती है अगर मज़ीद इसमें बूम नहीं देखने को मिलता। अगर उसको भी ये रिकवर करती है, अगर इस रेजिस्टेंस को भी करती है ब्रेकआउट, तो फिर ये मार्केट जाएगी। यहाँ पर मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ कि थ्री हंड्रेड एटी फाइव के करीब मार्केट चली जाएगी, ठीक है। थ्री हंड्रेड एटी फाइव के करीब मैं यहाँ पर अभी आपके सामने लगा देता हूँ, ठीक है, ये जोन बना देता हूँ ताकि पता चले आपको भी। थ्री हंड्रेड एटी फाइव या फिर एटी सिक्स के करीब जो कि मार्क करेगी, क्योंकि एक दो डॉलर आगे पीछे रखने होते हैं कुछ लोग वगैरह। अपने इसका कलर भी सपोर्ट के लेवल के ऊपर कर दें, ठीक है फ्रेंड। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मार्केट इस पर आएगी। अगर मज़ीद अगर कुछ बैड न्यूज़ अच्छी आ जाती है तो फिर ये मार्केट थर्टी थ्री हंड्रेड सिक्सटी के करीब या थ्री हंड्रेड फिफ्टी के करीब फिर से आ जाएगी उसी जोन के अंदर। तो इसकी जो सपोर्ट वगैरह है, मज़ीद जो ज़्यादा लेंथी वीडियो ना बन जाए इसलिए जो कल वाली वीडियो है उसके अंदर भी देख ले, उसके अंदर एनालाइज के साथ साथ ये भी बताया गया कि किस जोन के अंदर और कौन सी इसकी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है। अभी सोलाना की बात करें तो तो फ्रेंड्स ये परसों की वीडियो के अंदर बताया गया था सोलाना के बारे में। तो अभी इसमें उस तरह का बूम देखने को नहीं मिल रहा जिस तरह का देखना चाहिए, क्योंकि मैं इसकी वजह से और इथेरियम का जो ब्लॉकचेन है उससे जो कि three hundred fifty one million dollar की जो कि हैकिंग की गई थी, उस वजह से ये इतना बूम नहीं दिखा रहा। अलबत्ता ये मज़ीद जाने के जो चांसेस है वो thirty eight thousand sorry one hundred eighteen के करीब इसका जो कि रेजिस्टेंस लेवल बनेगा। अगर उसको ब्रेक करता है तो फिर ये वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री के करीब इसकी जो अगला रेजिस्टेंस लेवल बनेगा, और उसको भी मज़ीद ब्रेक करता है तो फिर अच्छे तरीके से बूम होगी मार्केट, और वन थर्टी थ्री जो कि यहाँ पर पहले से ही बना रखा है उसके करीब मार्केट चली जाएगी। और सारे के सारे Alt coin, लाइट कॉइन वगैरह या फिर आटम cosmos वगैरह, ICP वगैरह जिस तरीके से वर्क कर रहे हैं, हर रेजिस्टेंस उसका वन डॉलर का और टू डॉलर का इस तरीके से वर्क कर रहा है। तो Alt coin के अंदर भी इसी तरीके से एंट्री ले लेनी, ठीक है। cosmos हो गया या फिर जिस मार्केट इसी जिस सिचुएशन में मार्केट है इसी के ऊपर अगर वो वर्क करती जाती है मज़ीद, तो फिर ये मार्केट जो कि ICP हो गया, cosmos हो गया, नियर, लाइट कॉइन, तो जितने भी Alt coin है वो फिर एक एक दो दो डॉलर की उसकी रेजिस्टेंस लेवल बनते जाएंगे, ठीक है। अगर उनको ब्रेक करता जाता है तो हाँ, फिर ये रेजिस्टेंस एक दो दो तीन तीन डॉलर इसकी इंक्रीजिंग होती जाएगी। और अगर अच्छी कोई रूमर वगैरह ना आए और बैड न्यूज़ ना आए तो फिर मार्केट के जो पिछले रेजिस्टेंस हो गए वो उसके सपोर्ट बनते जाएंगे, ठीक है। I hope के फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।